नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BRH fact में। दोस्तों, आपको पता ही होगा, कुछ दिनों पहले अरुणाचल प्रदेश में tawang में चीन की पीएलए और भारतीय सेना के बीच झड़प हुई थी, जिसमें भारतीय सेना ने चीन के सैनिकों को पीट पीट कर अपनी सीमा से खदेड़ा था। अब कुछ बड़ी अपडेट्स निकल कर आ रही हैं हमारे रक्षा मंत्रालय की तरफ से चीन और pakistan बॉर्डर के लिए, और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि tawang में मार खाने के बाद क्यों बदल गया चीन, अब भारत से अच्छे रिश्तों की दे रहा है दुहाई। दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखना और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए चलते हैं बिना टाइम गवाए अपनी वीडियो पर। दोस्तों, रक्षा मंत्रालय ने भारतीय शस्त्र बलों के लिए लगभग 120 प्रलय बैलिस्टिक मिसाइलों की खरीद की मंजूरी दे दी है और जो ये मिसाइलें खरीदी जा रही हैं वह चीन और pakistan की सीमाओं पर तैनात की जाएंगी। वर्तमान में प्रलय बैलिस्टिक मिसाइल 150 से लेके 500 किलोमीटर तक के लक्ष्य को भेद सकती है और इंटरसेप्ट मिसाइलों के माध्यम से दुश्मन के लिए इंटरसेप्ट करना बेहद मुश्किल है। इन मिसाइलों को रक्षा मंत्रालय के उच्च स्तर बैठक में शस्त्र बलों के लिए लगभग 120 मिसाइलों के अधिग्रहण और सीमाओं पर उनकी तैनाती को मंजूरी दे दी है। मैं आपको बता दूं कि चीन और pakistan दोनों के पास बैलिस्टिक मिसाइल है जो केवल टैक्टिकल रोल्स के लिए हैं। DRDO द्वारा विकसित मिसाइल को और विकसित किया जा रहा है और अगर सेना चाहे तो इसकी सीमा को काफी और बढ़ाया जा सकता है। 2015 के आसपास मिसाइल सिस्टम का विकास होना शुरू हुआ और इस तरह के क्षमता के विकास को जनरल बिपिन रावत ने थल सेना अध्यक्ष के रूप में बढ़ावा दिया। इस मिसाइल का पिछले साल 21 दिसंबर और 22 दिसंबर को लगातार दो बार सफल परीक्षण किया गया था। प्रलय एक बैलिस्टिक सतह से सतह से मार करने वाली मिसाइल है। इंटरसेप्टर मिसाइलों को हराने में सक्षम होने के लिए उन्नत मिसाइल को एक तरह से विकसित किया गया है। ये मध्य हवा में ही एक निश्चित सीमा तय करने के बाद अपना रास्ता बदलने की क्षमता रखती है। प्रलय एक सॉलिड प्रोपेलेंट रॉकेट मोटर और अन्य नई तकनीकों द्वारा संचालित है। मिसाइल गाइडेड सिस्टम में आधुनिक नेविगेशन और इंटीग्रेटेड एवियोनिक्स शामिल है। इस मिसाइल को सबसे पहले भारतीय सेना में शामिल किया जाएगा, इसके बाद भारतीय सेना में शामिल होने की संभावना है। प्रस्ताव को रक्षा मंत्रालय के स्तर पर मंजूरी दे दी गई है। दोस्तों, डिफेंस पर नजर रखने वालों का कहना है कि इस तरह की मिसाइल सिस्टम लंबी दूरी की दुश्मन एयर डिफेंस सिस्टम और अन्य उच्च मूल वाले सैन्य ठिकानों और हथियारों को नष्ट करने के लिए किया जा सकता है। इन मिसाइलों को शामिल करने का प्रस्ताव ऐसे समय में मंजूरी दी गई है, हम रॉकेट फोर्स बनाने की दिशा में काम कर रहे हैं। दोस्तों, आपका क्या कहना है हमारे इस रक्षा मंत्रालय मंजूरी पर, प्लीज कमेंट करना। दोस्तों, इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि tawang में झड़प होने के बाद चीनी विदेश मंत्री वांग जी ने कहा कि चीन भारत के साथ संबंधों को स्थिर और मजबूत करने के तैयार है, साथ ही हम दोनों सीमावर्ती क्षेत्रों में शांति बनाए रखने के लिए प्रतिबद्ध है। दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश के tawang सेक्टर में कुछ दिनों पहले चीनी आर्मी ने कब्जा करने की कोशिश की थी, लेकिन सेना ने अदम्य साहस दिखाया और अचानक हुई इस हमले का मुंह तोड़ जवाब दिया। चीनी सैनिकों को न सिर्फ खदेड़ा, उसके नापाक मंसूबों को पूरा नहीं होने दिया। tawang में मुंह की खाने के बाद ड्रैगन के तेवर अब बदल गए हैं। चीनी विदेश मंत्री वांग जी ने कहा कि भारत चीन के साथ संबंधों को स्थिर और मजबूत करने के तैयार है। गौरतलब यह है कि चीन का ये बयान अरुणाचल प्रदेश के tawang सेक्टर में भारतीय और चीनी सेनाओं के बीच 9 दिसंबर को हुए आमने सामने की पृष्ठभूमि से आया है। झड़प के बाद जहां भारतीय विदेश मंत्रालय ने एक बयान में कहा था कि भारत और चीन ने 20 दिसंबर सचूल सीमा बैठक बिंदु पर कोर कमांडर स्तर की बैठक के सत्रहवें दौरे का आयोजन किया और सुरक्षा बनाए रखने पर सहमति व्यक्त की। दोस्तों, चीन का हमेशा यही है, जब उन्हें मार पड़ती है तब वह अच्छे रिश्तों की दुहाई देना शुरू कर देते हैं। अब यही अब tawang में मार खाने के बाद अब चीन के विदेश मंत्री वांग जी अब अच्छे रिश्तों की दुहाई देने लगे हैं। दोस्तों, आपका क्या कहना है पूरी खबर पर, प्लीज कमेंट करना और मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।